नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel SHIVA online classes पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं part four tour of duty Indian army का। तो पार्ट तीन मैं अपलोड कर चुका हूं। पार्ट वन में, पार्ट टू में, पार्ट थ्री में मैंने क्या क्या बताया है वो भी आपको पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप indian army तीन साल के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं तो। और दोस्तों उन वीडियोस के जो लिंक हैं वो मैं इस वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर वो तीनों वीडियो भी देख सकते हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक भी करें। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा सबसे बड़ा पार्ट इसमें क्या होगा कि इस वीडियो में अर्धसैनिक बल के जवान जो रिटायर्ड हो चुके हैं वो भी अप्लाई कर सकेंगे और भर्ती हो सकेंगे, ठीक है। उसके बाद में मैं आपके लिए बताऊंगा कि इस वीडियो में ये भी बताने जा रहा हूं कि आपके लिए इस भर्ती में क्या-क्या भत्ते और कितनी सैलरी मिलेगी। उसके बाद में जो मैरिड हैं वो अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है, जो इसमें मेन इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य है कि मेरे पास में कल से हज़ारों कमेंट्स आ चुके हैं, उसमें बच्चे पूछ रहे हैं कि सर हमने NCC की है, हमने कंप्यूटर का O लेवल सर्टिफिकेट किया है, तो हमारे लिए कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे क्या? तो दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ कि आपके लिए जो भी एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे वो ही मैं इस वीडियो में बताने के लिए आया हूँ, और भी कुछ जानकारी दूंगा, तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक और वीडियो को एक बार सब बच्चे शेयर एक एक बार जरूर कर दें। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों चैनल को एक बार लाइक जरूर कर दें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ grant of additional bonus marks. तो एडिशनल जो बोनस मार्क्स होंगे वो आपके लिए कैसे मिलेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपके पास में NCC का ए सर्टिफिकेट है। सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि NCC होती क्या है। तो NCC की फुल फॉर्म होती है नेशनल कैडेट कोर। तो NCC दोस्तों हम जब स्कूल टाइम में पढ़ते हैं तो एट क्लास से लेके और ग्रेजुएशन कंप्लीट करने तक हमें NCC के ए बी सी सर्टिफिकेट तीनों ही मिल जाते हैं। इसमें दोस्तों ग्रेडिंग सिस्टम भी होती है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसमें ग्रेडिंग सिस्टम का कोई भी इशू नहीं आएगा। अगर आपने NCC के ए बी सी कोई सा भी सर्टिफिकेट किया है तो आपको बोनस मार्क्स मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात बात बता देना चाहता हूँ कि जिन बच्चों के पास में NCC का सी सर्टिफिकेट है और वो उसमें पास हैं तो उनके लिए जीडी और ट्रेड्समैन की जो भर्ती होने वाली है उनके लिए रिटन एग्जाम भी नहीं देना होगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले लेते हैं नंबर वन पे NCC ए सर्टिफिकेट। तो अगर आप NCC ए सर्टिफिकेट आपके पास में है और बी और सी नहीं है तो आप भर्ती देख रहे हैं सोल्जर जनरल ड्यूटी की। अगर सोल्जर जीडी की भर्ती देख रहे हैं तो आपको पाँच मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे, मतलब आपका जो रिटन एग्जाम होगा उसमें आपको पाँच मार्क एक्स्ट्रा NCC के ए सर्टिफिकेट के दिए जाएंगे। नेक्स्ट आता है soldier clerk, store keeper, technical, nursing assistant. तो दोस्तों इसके लिए अगर आप भर्ती देख रहे हैं तो आपके लिए पाँच मार्क्स दिए जाएंगे अगर आपके पास में NCC का ए सर्टिफिकेट है तो, याद रखिएगा। और उसके बाद में अगर ट्रेड्समैन की भर्ती देख रहे हैं तब भी आपके लिए पाँच मार्क्स ही दिए जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप आर्मी के भर्ती देख रहे हैं tour of duty की और तीन साल के लिए आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं और आपके पास में है ए सर्टिफिकेट NCC का, तो आपके लिए आप किसी भी ट्रेड में भर्ती देखेंगे आपके लिए पाँच पाँच मार्क्स बोनस मार्क्स के तौर पर एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। नेक्स्ट ले लेते हैं दोस्तों, नंबर दो पे आप देख रहे होंगे NCC बी सर्टिफिकेट। तो NCC बी सर्टिफिकेट के लिए भी सेम ए सर्टिफिकेट की तरह ही है। आप कोई भी ट्रेड में भर्ती देखेंगे, चाहे आप soldier GD, soldier tradesman, technical, clerk, उसके बाद में आप स्टोर कीपर, नर्सिंग असिस्टेंट, आप किसी की भी भर्ती देख रहे हैं तो आपके लिए दस मार्क्स दिए जाएंगे। नेक्स्ट आता है यहाँ पे दोस्तों नंबर थ्री। नंबर थ्री पे है हमारा NCC सी सर्टिफिकेट। तो अगर आपके पास में है NCC का सी सर्टिफिकेट तो आपके लिए सोल्जर जीडी और ट्रेड्समैन, इन दोनों का रिटन एग्जाम बिल्कुल नहीं देना होगा। आप केवल फिजिकल और मेडिकल में अगर पास हो जाएंगे तो आपके लिए सीधे भर्ती कर लिया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आता है soldier clerk, store keeper, technical और नर्सिंग असिस्टेंट की पोस्ट। तो अगर आप इनके लिए भर्ती देख रहे हैं तो आपके लिए मिलेंगे पंद्रह मार्क्स, ठीक है। अगर आपके पास में NCC का सी सर्टिफिकेट है और आप soldier clerk, store keeper, technical और नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती देखेंगे तो आपको पंद्रह मार्क्स बोनस मार्क के तौर पर एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। तो NCC का ए सर्टिफिकेट वालों के लिए और बी सर्टिफिकेट वालों के लिए पाँच, ए सर्टिफिकेट वालों के लिए पाँच मार्क्स, बी सर्टिफिकेट वालों के लिए दस मार्क्स और NCC सी सर्टिफिकेट वालों के लिए जीडी और ट्रेड्समैन में रिटर्न माफ हो जाएगा, मतलब आप पास माने जाएंगे। और clerk, soldier, technical, nursing assistant में आपको पंद्रह मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा candidates having O level computer certificate, ठीक है। अगर आपके पास में कंप्यूटर का ओ लेवल सर्टिफिकेट है और आप भर्ती देख रहे हैं soldier clerk, store keeper, technical और नर्सिंग असिस्टेंट में, याद रखिएगा यहाँ पर ट्रेड्समैन और जीडी के लिए कोई भी बोनस मार्क्स कंप्यूटर का नहीं दिया जाएगा। तो अगर आप भर्ती देख रहे हैं इन ट्रेड्स में तो आपके लिए पंद्रह मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अगर आप नेशनल लेवल या फिर स्टेट लेवल के स्पोर्ट्समैन हैं तो आपके लिए बीस मार्क्स ही दिए जाएंगे, चाहे आप किसी भी ट्रेड में भर्ती देख रहे हैं आपके लिए बीस मार्क्स दिए जाएंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये जो भर्ती होने वाली है वो एक ट्रायल के बेसिस पे होगी। इसमें अभी तीन साल के लिए भर्ती होगी और जो ट्रायल होगा उसमें एक हज़ार जवान और सौ ऑफिसर प्रथम चरण में भर्ती किए जाएंगे। तो उसके बाद में अगर आपका रिजल्ट अच्छा रहा तो आपके लिए और भी ज़्यादा भर्ती होने का मौका मिल सकता है। तो बहुत ही अच्छी न्यूज़ है दोस्तों उन युवाओं के लिए जिन्होंने आर्मी ज्वाइन करने की ठान रखी है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel SHIVA online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।